आप सबका फिर से एक बार स्वागत है Chef Shakera में। आज हम बनाने जा रहे हैं curd rice. South India की बहुत फेमस डिश है curd rice, यानी कि Dahi Chawal. तो आइए बनाना सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने चावल पका लिए हैं। तो एक पतीला भर के मैंने चावल पका लिए हैं। चावल एक बड़े बाउल में निकाल के हम इसे मैश कर लेते हैं। तो चम्मच की सहायता से या मैशर की हेल्प से आप इसे अच्छे से मैश कर लीजिए। अब हम इस मैश्ड राइस में डाल देते हैं कर्ड यानी दही। तो आपको याद रखना है कि जब आप दही डाल रहे हैं तब आपके चावल बिल्कुल ठंडे हैं, बिल्कुल भी गर्म या वार्म नहीं है। तो चावल को पहले एकदम ठंडा कर देना है, उसके बाद उसमें दही डालना है। दही भी आपका रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। तो दही और चावल को अब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इस curd rice में हम नमक डाल देते हैं, तो अपने स्वाद अनुसार आप नमक डाल लीजिए। अब इस curd rice में हमें बहुत सारे मसालों का छौंक लगाना है, तो आइए देखते हैं कैसे करना है। एक छोटी कढ़ाई में तेल गरम कर लिया और इसमें डाल दिया है राई। राई यानी मस्टर्ड सीड्स। राई डालने के बाद इसमें हम डालेंगे ज़ीरा। अब मैंने चना और उड़द की दाल भिगो के रखी थी, तो ये देखो चना दाल है। कुछ लोग इसे बिना भिगोए भी यूज़ करते हैं, तो आप वैसे भी कर सकते हैं। इसे अच्छे से रोस्ट कर लेना है लेकिन। और अब ये उड़द दाल, तो चना दाल और उड़द दाल मैंने भिगो के रखी थी, उसमें से सभी पानी निकाल लिया है और फिर इसे डाला है इसमें। अब इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च, तो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल ली है। आपको जितना तीखा पसंद है उस हिसाब से आप उतनी मिर्च ले सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे से रोस्ट होने देना है ताकि दोनों दालें अच्छे से पक जाए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक और लहसुन को कद्दूकस करके रखा था मैंने, पेस्ट नहीं बनाया है, इसे कद्दूकस करके रखा है फ्रेश, ताकि इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आए। अब यहाँ मैंने तीन लाल मिर्च ली है, सूखी लाल मिर्च। आप गोल लाल मिर्च, कैसी भी लाल मिर्च ले सकते हैं। इससे अच्छा सा कलर आता है हमारे curd rice को। अब बहुत सारे कड़ी पत्ते ले लेने हैं, इसे तोड़ के या पूरे डाल सकते हैं। तो काफ़ी कड़ी पत्ता ले लिए हैं, बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आता है। मिर्च और करी पत्ते का फ्लेवर बहुत अच्छे से आता है। अब अब हमें फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसे ढक के ठंडा होने देना है। ये देखिए ठंडा हो चुका है और अब मैं इसको curd rice में डाल रही हूँ। याद रहे कि हमारा छौंक कम्प्लीटली अच्छे से ठंडा हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे। इसमें डाला है बहुत सारा हरा धनिया।
अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारे curd rice खाने को रेडी है। आप इसे चिल्ड करके भी सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसका खट्टापन बढ़ाने के लिए आप चाहते हैं तो नींबू डाल सकते हैं या चाट मसाला छिड़क सकते हैं, लेकिन ये बिना उसके भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप रेफ्रिजरेट करके फिर सर्व कीजिए, आपके सभी घर वाले उंगलियां चाटते रह जाएंगे। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। धन्यवाद, थैंक यू.